नमस्कार दोस्तों, हिंदो धर्म में विवा, शादी और हर चीज के लिए रीती रिवाज होते हैं, इसी में से एक है दूले का घोडी पर बैठना, आप सभी नेवी देखा होगा, शादी पर दुलहन को लेने दूला अमेशा घोडी पर बैठ कराता है, जमाना चाहे जितना भी आगे क्यों ना बढ़ गया हो, लेकिन आज भी लड़का शादी के लिए घोडी पर ही बैठ कर जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं दूला घोडी पर ही क्यों बैठता है, घोडे या अन्य किसी सवारी पर क्यों नहीं? ये कैसा सवाल है जिसका जवाब शायद ही किसी तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे शादी पर दूला घोडी की सवारी ही क्यों करता है और घोडी के स्थान पर कोई और जानवर इस्तमाल क्यों नहीं करता तो आए जानते हैं इसके बारे में पौरानिक मानिता के अनुसार प्राचीन समय में जब शादियां होती थी तो समय राजा महराजा विवाग के लिए लड़की को लेने घोड़ी पराते थे इस बात से आप वाकिफ होंगे कि लड़के को उसकी शादी वाले दिन राजा माना जाता है तो इसे दिन शादी के लिए दूलहा घोड़ी पराता है इसके पीछे एक वज़ा रामायर काल की भी है जिसके अनुसार जब सीता माता का स्वयमबर हो रहा था तो वहाँ उपस्ति सभी राजाओं ने एड़ी चोटी का जोर लगा लिया लेकिन धनुष को ठाना तुदूर कोई उसे हिला भी नहीं पाया जब श्री राम ने धनुष को तोड़ा और सीता माता वर्माला डालने के लिए उनकी ओर बढ़ी तभी राजाओं ने अपने अपनी तलवारे निका श्री राम भी उनसे युद्ध करने को ततपर हुए तभी परशुराम जी के आगमन से सभी को ग्यात हुआ कि श्री राम से युद्ध करना मृत्यों को बुलाना है एकान्य मानिता के अनुसार जब भगवान श्री कृष्ण का प्रथम विवा देवी रुख्मणी से हुआ तो उस वक्त भी युद्ध हुआ था शाय दिनी कारणों से दूले घोड़े पर बैठ कर शादी के लिए जाते थे उस समय में घोड़े को वीर्ता और शौरी का प्रतीक माना जाता था क्योंकि जंग में घोड़े विशेश भूमी का निभाते थे बदलते दोर के साथ स्व घोड़ी बुद्धिमान, सक्रिय और चालाग जानवर है इस पर केवल स्वस्थ लोग ही सवार हो सकते हैं घोड़ी की बागड़ोर को सिर्फ महनती, कामकाजी और जिमेदार इनसान ही समहाल सकता है और ये इस बात का प्रतीक है कि दूलहा परिवार की डोर को समहाल कर रख सकता है तो दोस्तों ये थी वज़ा जिस कारण लड़का घोड़ी पराता है तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये जानकारी कॉमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें साथी इसी तरह के और भी जानकारी प्राप्त करने के लिए जुड़े रहे कुंडले टीवी से नमस्कार